Corona virus vaccine के बारे में इस एडिटोरियल में हम बात करने वाले हैं। अनदर बिगिनिंग, एक और नई शुरुआत, another beginning. Pharmacovigilance is vital. Vital का मतलब होता है महत्वपूर्ण, और फार्माकोविजिलेंस का मतलब होता है कि किसी दवा के प्रभाव की निगरानी करना, कि भाई कोई दवा है, कोई ड्रग्स है जिसे आप यूज़ कर रहे हो तो उसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं ना, इनको पूरी तरीके से ऑब्जर्व करना है ना, इसके प्रभावों को ऑब्जर्व करना। तो एक तरीके से pharmacovigilance is vital as more vaccines become available, कि भाई कई, और भी कई सारी वैक्सीन्स जो है धीरे-धीरे अवेलेबल होती जा रही हैं, तो ये जो विभिन्न तरह की वैक्सीन्स हैं इनके प्रभावों की निगरानी करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। And new side effects seen, कि कई तरह की वैक्सीन्स लगातार मार्केट में आती जा रही हैं और कई तरह के नए साइड इफ़ेक्ट्स भी इन वैक्सीन्स के देखे जा रहे हैं, तो इसलिए फार्माकोविजिलेंस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। As India grapples with, grapple के साथ में विथ प्रीपोजिशन का प्रयोग होता है। ग्रेपल विथ का मतलब होता है किसी चीज़ से जूझना, किसी चीज़ से जूझना। जैसा कि हम देखते हैं भारत जो है जूझ रहा है, किससे जूझ रहा है? अब वैक्सीन शॉर्टेज, कि भारत में वैक्सीन की शॉर्टेज हमें देखने को मिल रही है। The drug controller general of India has formally approved another vaccine candidate. यहाँ वैक्सीन कैंडिडेट से मतलब है सुटेबल कैंडिडेट, सुटेबल वैक्सीन है ना, एक उपयुक्त वैक्सीन। तो एक तरीके से जो drug controller general of India है उन्होंने एक और वैक्सीन को अप्रूवल दे दिया है, परमिशन दे दी है, उसका नाम है स्पुतनिक 5। अब ये जो स्पुतनिक 5 है यह रशिया की, एक तरीके से क्या है, ये रशिया की वैक्सीन है, तो इसको जो है अप्रूवल दे दिया गया है अंडर इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, कि भाई इमरजेंसी में, आपातकाल की स्थिति में जो है आप क्या कर सकते हो, इस स्पुतनिक 5 को प्रयोग में ले सकते हो। तो ध्यान रखना कभी-कभी क्या है कि बिल्कुल ये जो करंट जीके से संबंधित प्रश्न आते हैं ना हमारे, उनमें छोटी-छोटी बातें ही पूछ ली जाती है कि भाई जैसे वह वैक्सीन, रूस की वह वैक्सीन जिसे भारत ने अभी हाल ही में अप्रूवल दिया है, कौन सी है? Sputnik 1, Sputnik 2, Sputnik 3, Sputnik 4, तो ये है Sputnik 5। Since January India's vaccination strategy has hinged के साथ में ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग होता है। हिंज ऑन का मतलब होता है किसी चीज़ पर निर्भर होना, किसी चीज़ पर डिपेंड होना। तो अगर हम जनवरी से देखें तो भारत की वैक्सीनेशन को, टीकाकरण को लेकर भारत की जो नीति है वह डिपेंड रही है किस पर? एंटायरली ऑन, पूरी तरीके से इस बात पे डिपेंड रही है किस पे? कोविशील्ड है ना, कि भाई यही वैक्सीन हमारे पास है तब से जनवरी से। द एस्ट्राजेनेका वैक्सीन, और ये जो कोविशील्ड है इसको निर्मित किया है एस्ट्राजेनेका ने। And to a very limited extent, और मतलब बहुत ही कम सीमा तक, एक्सटेंट का मतलब बहुत ही सीमा तक, and to a very limited extent, और मतलब बहुत ही कम सीमा तक कोवैक्सीन पर भी भारत डिपेंड रहा है।
Another significant move by the government is, कि एक और महत्वपूर्ण कदम जो कि सरकार के द्वारा उठाया गया है, इज इन अलाउइंग, वह है यह अलाउ करना, यह परमिशन देना, foreign made vaccines approved by regulatory agencies in the US, the UK. कि अन्य जो महत्वपूर्ण काम एक तरीके से क-, किया गया है भारत सरकार के द्वारा वो ये है कि विदेश में निर्मित जो वैक्सीन है उसे अप्रूवल दे दिया गया है by regulatory agencies in the US UK, कि भाई विदेश में निर्मित वैक्सीन जिसे कि अमेरिका या फिर यूके की जो रेगुलेटरी एजेंसी है ना, रेगुलेटरी एजेंसी का मतलब होता है किसी चीज़ को कंट्रोल करने वाली एजेंसी। तो ये जो वैक्सीन है, इस वैक्सीन के, इस वे-, भाई कोई भी वैक्सीन बनती है किसी भी देश में तो वहाँ एक बॉडी होती है जो इसकी निगरानी करती है कि भाई इस वैक्सीन को परमिशन दी जाए या नहीं दी जाए। तो फॉरेन मेड जो वैक्सीन है जिसे कि यूएस में और यूके में परमिशन मिल चुकी है, उस वैक्सीन को भारत ने अलाउ कर दिया है। तो यूएस, यूके, इसके अलावा कहाँ मिल चुकी है इसे परमिशन? यूरोप, जापान और दोज या फिर उन राज, उन देशों में that find mention in the World Health Organization's list of approved emergency use. या फिर अगर हम बात करें डब्ल्यू एच ओ की, कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने एक लिस्ट तैयार की है कि भाई कौन कौन सी वैक्सीन को इमरजेंसी के दौरान यूज़ किया जा सकता है ना, उसने कुछ अप्रूवल दिया है डब्ल्यू एच ओ ने, है ना, इमरजेंसी यूज़ का vaccine, which can avoid conducting a local clinical trial. देखो लोकल क्लिनिकल ट्रायल, ट्रायल का मतलब होता है परीक्षण, कि भाई डब्ल्यू एच ओ ने एक लिस्ट जारी की है, उसमें कुछ वैक्सीन्स को अप्रूवल दिया गया है, मंजूरी दी गई है कि भाई इमरजेंसी में इनका यूज किया जा सकता है और इमरजेंसी में इन वैक्सीन को यूज करते दौरान, करने के दौरान इनका क्षेत्रीय परीक्षण करने की जरूरत नहीं है। कैन अवॉइड कि भाई ये जो वैक्सीन है ये बच सकती है किस चीज़ से, कंडक्ट, कंडक्ट का मतलब आयोजित करना, अ लोकल क्लिनिकल ट्रायल, कि भाई ये जो है एक लोकल क्लिनिकल ट्रायल जो होता है ना उससे बच सकती है, बट ऑप्ट फॉर, लेकिन वे चुन सकती हैं अब पैरेलल, समानांतर, ब्रिजिंग ट्रायल पोस्ट अप्रूवल, कि भाई अप्रूवल देने के बाद में क्या कर सकते हो आप, एक ब्रिजिंग ट्रायल कर सकते हो। देखो ब्रिजिंग ट्रायल क्या होता है, देखो ब्रिज का मतलब क्या होता है, गैप को भरना, तो ब्रिजिंग ट्रायल, ट्रायल का मतलब होता है परीक्षण। देखो जैसे कोई वैक्सीन है वो ऑस्ट्रेलिया में निर्मित हुई और वहाँ के लोगों पे काम भी कर रही है ठीक तरह से, लेकिन क्या ज़रूरी है कि वह वैक्सीन जो है इंडिया के लोगों पर भी उसी तरीके से काम करेगी? क्यों? क्योंकि क्लाइमेट में बहुत ज़्यादा अंतर है, है ना। तो भौतिक परिस्थितियाँ जब परिवर्तित होती हैं तो दवाएँ जो हैं उनके काम करने में भी अंतर आता है। उसी को कहा जाता है ब्रिजिंग ट्रायल, कि भाई एक वैक्सीन जो कि अमेरिका में या जापान में या ऑस्ट्रेलिया में ठीक तरह से काम कर रही है, वो क्या बांग्लादेश में या इंडिया में भी ठीक तरह से काम करेगी? इसके लिए एक ब्रिजिंग ट्रायल कंडक्ट कराना जरूरी होता है। तो ब्रिजिंग ट्रायल का मतलब होता है एक तरीके का क्षेत्रीय परीक्षण हो गया है ना, जिसके माध्यम से ये जांचा जा सके कि भाई ये जो वैक्सीन है जिस तरह से विदेश में काम कर रही थी क्या उसी तरह से लोकल लोगों पे भी काम करेगी।
लास्ट ईयर, पिछले साल हमने क्या देखा, फाइजर हैड अप्रोच्ड, कि ये जो फाइजर कंपनी है हैड अप्रोच्ड इंडियन रेगुलेटर्स, उसने अप्रोच किया था इंडियन रेगुलेटर्स को कि भाई एक तरीके से भारत में वैक्सीन को परमिशन देने वाली जो बॉडी है उसके पास फाइजर कंपनी आई थी फॉर परमिशन, है ना, तो फाइजर ने परमिशन मांगी थी। But a sticking point was over this question, लेकिन स्टिक, स्टिक का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ से बिल्कुल चिपक जाना। तो एक पॉइंट जो था जिस बात को लेकर मतलब मामला बिल्कुल अड़ गया था, वो मामला था ओवर, इस बात को लेकर था this question of the conduct of local trials, यानी कि इंडियन रेगुलेटर्स जो हैं उन्होंने फाइजर को कहा था कि भाई लोकल ट्रायल्स होना बहुत ज़रूरी है, क्षेत्रीय परीक्षण इस वैक्सीन का किया जाना बहुत ज़रूरी है। It is important to note that bridging trials are critical. Editorial खुद कहता है कि भाई ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, इस बात को नोट करना चाहिए हमें, इस बात को ख्याल में लेना चाहिए that bridging trials are critical, कि भाई ये जो ब्रिजिंग ट्रायल्स किए जाते हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्रिटिकल यानी महत्वपूर्ण है ना, कि भाई लोकल परीक्षण होने ही चाहिए किसी वैक्सीन के। A vaccine that is approved in a different country, कि कोई भी वैक्सीन जिसे किसी अन्य कंट्री में परमिशन मिल जाती है, may have untoward effect. Untoward effect का मतलब होता है अनचाहे प्रभाव, मतलब कोई वैक्सीन है इसे अन्य किसी देश में परमिशन मिल गई, उस वैक्सीन के किसी अन्य देश में प्रभाव जो है वे अनचाहे हो सकते हैं। मे हैव, इस बात की पॉसिबिलिटी बनती है, may have untoward effects in another population, कि किसी दूसरे देश की जनता पर अगर उसी वैक्सीन को इस्तेमाल किया जाता है तो उसके प्रभाव कुछ अलग हो सकते हैं, इसलिए ब्रिजिंग ट्रायल जरूरी है। Past learnings from the history of drug and vaccine effects across geographies. Past learnings कि भाई बीते पिछले समय में जो कुछ बातें हमने सीखी हैं, है ना, फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ, कि भाई अगर हम इतिहास की बात करें कि ये जो ड्रग है या फिर वैक्सीन के प्रभाव से जुड़े हुए इतिहास की अगर हम बात करें तो पूरे विश्व भर में, अक्रॉस जियोग्राफीज का मतलब है यहाँ पे कि पूरे विश्व भर में जो कुछ बातें हमने सीखी हैं वो ये सीखी हैं वर व्हाट नेसेसिटेटेड। देखो नेसेसिटेट का मतलब होता है आवश्यक बना देना, such rules in the first place, मतलब पिछले, मतलब एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि पास्ट लर्निंग जो है हमने यही सीखी है, उन दौरान हमने यही सीखा कि भाई इस वैक्सीन जो है इसके प्रभाव अन्य अन्य क्षेत्रों में अलग-अलग होते हैं, तो इसी ने इस बात को मतलब बहुत ही ज़रूरी बना दिया कि इस तरह के रूल्स लाए जाएँ, है ना, इन इस तरह के रूल्स को फर्स्ट प्लेस दिया जाए, इस तरह के रूल्स को प्राथमिकता दी जानी चाहिए कि भाई कोई भी वैक्सीन अगर किसी डिफरेंट कंट्री में इस्तेमाल की जा रही है तो उसको ब्रिजिंग ट्रायल किया जाना जरूरी है, उसका क्षेत्रीय परीक्षण किया जाना जरूरी है।
However India is in a crisis, हालांकि इंडिया जो है एक संकट में है। When it had the opportunity to conduct clinical trials in the right way, जब भारत के पास ये अवसर था कि भारत कंडक्ट कर सके क्या, clinical trials in the right way, कि भाई जब भारत के पास ये अवसर था कि भारत चिकित्सकीय परीक्षण कर सके वैक्सीन का बिल्कुल ठीक तरह से in the right way. In the case of Covaxin and even Covishield, कि अगर हम कोवैक्सीन की बात करें या कोविशील्ड की बात करें तो इन दोनों वैक्सीन के मामले में भारत के पास जब ये अपॉर्चुनिटी थी कि भारत इनका ट्रायल करता, उस दौरान भारत ने क्या किया, India rushed through. Rush through का मतलब होता है जल्दबाजी करना, उस दौरान भारत ने जल्दबाजी दिखाई। Its regulatory process, regulatory process का मतलब होता है कि किसी चीज़ को कंट्रोल करने की जो प्रोसेस होती है ना, रेगुलेटरी प्रोसेस। भाई भारत के पास ये जब अवसर था ना कि कोवैक्सीन और कोविशील्ड का ठीक तरह से परीक्षण करता, तो उस दौरान भारत ने तो परीक्षण नहीं किया, उस दौरान तो भारत ने जल्दबाजी दिखाई। दिस कंट्रीब्यूटेड टू, तो भारत ने ये जो जल्दबाजी दिखाई कोवैक्सीन और कोविशील्ड को लेकर, भारत ने जो जल्दबाजी दिखाई, यानी कि भारत को जो पर्याप्त परीक्षण कोवैक्सीन और कोविशील्ड का करना चाहिए था वो भारत ने नहीं किया। इसके चलते क्या हुआ, इस बात ने योगदान दिया, कंट्रीब्यूट टू का मतलब है योगदान देना। द हेसिटेंसी, हेसिटेंसी का मतलब होता है हिचकिचाहट, हेसिटेंसी सराउंडिंग दीज वैक्सीन्स। तो जब इन वैक्सीन का, कोवैक्सीन और कोविशील्ड का प्रॉपर तरीके से परीक्षण नहीं किया गया तो इन वैक्सीन के चारों ओर लोगों में एक हिचकिचाहट पैदा हो गई है ना। It is still a mystery, यह अभी भी एक रहस्य बना हुआ है, why India did not plan for enough stocks like the UK and the US did, कि भाई भारत ने पर्याप्त स्टॉक क्यों नहीं जमा किए ये जो वैक्सीन्स हैं इनके, भाई जैसे कि अमेरिका ने या जैसे कि ब्रिटेन ने या अमेरिका ने वैक्सीन के पर्याप्त स्टॉक जमा किए, इसी तरह से भारत ने इन वैक्सीन्स के पर्याप्त स्टॉक क्यों नहीं जमा किए। नाउ अब इट सीम्स, ऐसा प्रतीत होता है, India is taking a cue. Take a cue का मतलब होता है इंडिकेशन प्राप्त करना, संकेत प्राप्त करना, है ना। India is taking a cue from these countries, अब ऐसा लगता है कि भारत इन अन्य देशों से संकेत प्राप्त कर रहा है, इन अन्य देशों से हिंट ले रहा है, बाय कंसीडिंग, इस बात पर सहमत होते हुए, that no country can be entirely आत्मनिर्भर, कि भाई भारत को धीरे-धीरे ये समझ आ रहा है, भारत इस बात पे कंसीड कर रहा है, भारत इस बात पे सहमत हो रहा है कि कोई भी कंट्री जो है पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं हो सकता इन वैक्सीनेटिंग इट्स पॉपुलेशन, कि कोई भी देश अपने देश की जनसंख्या को टीकाकरण उपलब्ध कराने में पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं हो सकता। भारत को धीरे-धीरे ये बात समझ में आ रही है।
While there are several vaccine candidates, है ना, वैक्सीन कैंडिडेट का मतलब है उपयुक्त वैक्सीन, है ना, suitable candidate, suitable vaccine. There several का मतलब है कई। While there are several vaccine candidates at various stages of approval, various stages of approval, कि भाई अप्रूवल जो मिलता है ना वैक्सीन को वो कई चरणों में मिलता है ना, पहले चरण पे, दूसरे चरण पे, तीसरे चरण पे। तो कई सारी वैक्सीन हैं जो कई चरणों पर एक तरीके से अप्रूवल लिस्ट में चल रही है ना। तो कई सारी वैक्सीन जो है उपलब्ध हैं that India can choose from, है ना, जिनमें से इंडिया चूज कर सकता है ना, कि भाई कई सारी वैक्सीन्स हैं जिनको कि अप, जो कि अप्रूवल की कतार में खड़ी हैं, उनमें से भारत जो है किस वैक्सीन को लेना चाहता है, चूज कर सकता है। लेकिन इट मस्ट नॉट रिपीट, लेकिन भारत को दोहराना नहीं चाहिए। किस बात को नहीं दोहराना चाहिए? The same mistake of assuming, मतलब भारत को वही गलती दोबारा नहीं दोहराना चाहिए। भारत को इस बात को नहीं मान लेना चाहिए। अज्यूम करने का मतलब होता है अपने से कुछ भी बात को मान लेना। That choice translates into immediate availability, Bharat को ये नहीं समझना, भारत को इस बात को नहीं मान लेना चाहिए कि जिस बात को आप चुनते हो ना, choice translate into, translate into का मतलब है किसी बात का किसी बात में परिवर्तित हो जाना, इमीडिएट अवेलेबिलिटी, कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि भारत ने किस चीज़ को, किसी भी चीज़ को चुना और उसका मतलब ये हो गया कि भाई तुरंत ही अवेलेबल हो जाएगी वो वैक्सीन, है ना। All of the Indian companies that have tied up with foreign vaccine companies, कि सारी की सारी भारतीय कंपनीज जिन्होंने कि टाई अप, टाई अप का मतलब है एक तरीके से मिल जाना, जो जुड़ जाना, है ना, कि भाई मैंने आपके साथ टाई अप कर लिया तो इसका मतलब है कि भाई मैं आपसे कोई चीज़ खरीदूंगा या आप, है ना, भाई कि भाई हमारे बीच में खरीदना बेचना होगा, उसको बोलते हैं टाई अप कर लेना। तो विभिन्न जो भारतीय वैक्सीन से, वैक्सीन से जुड़ी हुई विभिन्न जो भारतीय कंपनीज हैं उन्होंने टाई अप किया हुआ है किनसे, फॉरेन वैक्सीन कंपनी से, विदेशी जो वैक्सीन कंपनी से उनसे, है ना। तो ज़्यादातर एक तरीके से आर प्राइवेट प्लेयर्स, तो वे भारतीय कंपनीज जिन्होंने कि विदेशी वैक्सीन कंपनी से टाई अप किया हुआ है ज़्यादातर प्राइवेट कंपनीज हैं। दैट इज, इसका मतलब ये हुआ while they may promise vaccines in the millions, कि ठीक है भारतीय कंपनीज जो हैं वे एक तरीके से लाखों की संख्या में वैक्सीन की उपलब्धता के बारे में जो है दावा कर सकती हैं। प्रॉमिस का मतलब होता है एक तरीके से फ्यूचर में अवेलेबल हो जाएंगी ना, इसी बात बताना। It will always be the case that priority will be accorded, लेकिन यह केस तो हमेशा ही बना रहेगा कि प्राथमिकता उसको दी जाएगी। अकॉर्ड का मतलब यहाँ पे प्रदान करना, to the highest global bidder, कि भाई विदेशी जो कंपनीज हैं वे तो उसी को बेचेंगी ना वैक्सीन जो कि सर्वाधिक बोली लगाएगा, है ना। हाईएस्ट का मतलब है सर्वाधिक, ग्लोबल बिडर, बिडर का मतलब है बोली लगाने वाला, कि भाई ठीक है कि पूरे वैश्विक रूप से वैक्सीन्स उपलब्ध हैं लेकिन वैक्सीन्स उन्हीं को मिलेंगी जो कि सर्वाधिक बोली लगाएगा, है ना, यानी कि वैक्सीन के लिए सर्वाधिक पैसा देने को तैयार होगा।
इंडिया मस्ट कम्पीट, भाई कम्पीट का मतलब है एक तरीके से प्रतियोगिता में भाग लेना, प्रतिस्पर्धा करना, उसका मतलब है कम्पीट, है ना। तो इंडिया को जरूर प्रतिस्पर्धा करना चाहिए ये सुनिश्चित करने के लिए that these doses are available, कि भाई ये जो वैक्सीन की डोजेज हैं ये उपलब्ध हों to a large fraction. Fraction का मतलब है तबका, समूह, to a large fraction of its adult population. Bharat को इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए कि ये जो वैक्सीन है ये वैक्सीन भारत की जो एडल्ट पॉपुलेशन है, जो वयस्क जनसंख्या है, उसके ज़्यादातर समूह को ये वैक्सीन उपलब्ध हो इन क्विक टाइम, जल्द से जल्द, है ना, बिना किसी टाइम के, यानी कि बहुत ही जल्द। The pandemic wave seems to have ebbed in the US. Pandemic का मतलब है वैश्विक महामारी, कि ये जो वैश्विक महामारी की लहर है ऐसा प्रतीत होता है टू हैव एब, एब का मतलब है धीरे धीरे कम होना, इन द यूएस, कि अमेरिका में कोरोना वायरस की जो लहर है वह ऐसा लगता है कि कम हो गई है टू सम एक्सटेंट, कुछ हद तक। बिकॉज क्यों, at least thirty percent of its adults have got one dose. क्यों? क्योंकि अमेरिका के कम से कम 30% जो वयस्क लोग हैं उन्हें वैक्सीन की वन डोज मिल चुकी है। फॉर इंडिया, भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें, this job of scaling up, scale up का मतलब है और ज़्यादा बढ़ाना, was always going to be uphill. Uphill का मतलब होता है बहुत ही कठिन काम, जैसे पहाड़ के ऊपर चढ़ते हो ना आप, उसको पहाड़ के ऊपर जब चढ़ते हो आप, इसको क्या बोलते हैं, अपहिल, मतलब ऊंची चढ़ाई। तो भारत के लिए ये जो काम है, कौन सा काम, लोगों को वैक्सीन उपलब्ध कराना, है ना, है ना, लोगों को वैक्सीन उपलब्ध कराना या वैक्सीन उपलब्ध कराने को बढ़ाना, scaling up was always going to be uphill. तो भारत के संदर्भ में कोरोना वायरस वैक्सीन को और ज़्यादा बढ़ाना बहुत ही कठिन काम होने जा रहा था, मतलब भारत के बारे में तय था कि भारत के संदर्भ में काम बहुत कठिन रहेगा। सीन्स फ्रॉम लास्ट ईयर, अगर हम पिछले साल हमें कुछ जो सीन देखने को मिले, पिछले साल जो दृश्य हमें देखने को मिले, क्या देखने को मिला हमें पिछले साल, पॉसिटी का मतलब होता है कमी, ऑफ हॉस्पिटल्स, हॉस्पिटल बेड्स, कि भाई जो हॉस्पिटल के बेड्स हैं इनमें कमी देखने को मिली, वेंटिलेटर्स की कमी देखने को मिली, है ना, वेंटिलेटर्स के माध्यम से क्या दी जाती है, व्यक्ति को ऑक्सीजन प्रदान की जाती है। ब्लैक मार्केटिंग ऑफ ड्रग्स, कि भाई ये जो कोरोना वायरस से जुड़ी हुई जो भी ड्रग्स हैं इनकी ब्लैक मार्केटिंग देखने को मिली। आर नाउ बीइंग रिप्लेड, यही की यही बातें दोबारा से दोहराई जा रही हैं, इन वरिंग प्रोपोर्शनेट, चिंताजनक अनुपात में, इन वरिंग प्रोपोर्शंस, है ना। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई भारत के संदर्भ में काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है काम, कि पिछले साल जो कुछ बातें हमें देखने को मिली थी इस साल फिर वही बातें दोहराई जा रही हैं। और पिछले साल क्या बातें हमें देखने को मिली थी, जैसे कि हॉस्पिटल बेड्स में कमी आ रही है, वेंटिलेटर्स की कमी आ रही है, कोरोना वायरस से जुड़ी हुई जो ड्रग्स हैं उनकी ब्लैक मार्केटिंग की जा रही है, कालाबाजारी की जा रही है।
With more vaccines come, with more vaccines कि भाई विद मोर वैक्सीन्स कि भाई अन्य भाई ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन्स उपलब्ध होती जा रही हैं, ठीक है, अच्छी बात है। कम इनएविटेबली, इनएविटेबली का मतलब होता है अनिवार्य रूप से। मोर कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशन का मतलब है जटिलताएं। एसोसिएटेड विथ, एसोसिएट विथ का मतलब होता है जुड़ी होना। एडवर्स का मतलब है प्रतिकूल इवेंट्स, प्रतिकूल घटनाएं। एंड रेयर का मतलब है दुर्लभ साइड इफेक्ट्स। एडिटोरियल कहता है कि ज़्यादा वैक्सीन्स के साथ में अनिवार्य रूप से ज़्यादा जटिलताएं जुड़ी हुई हैं, यानी कि ठीक है कई तरह की वैक्सीन्स आ रही हैं तो उनके साथ कई तरह के कॉम्प्लिकेशंस जुड़े हुए हैं, कई तरह के जटिलताएं उन वैक्सीन्स के साथ जुड़ी हुई हैं कि जो ज़्यादातर जो कई तरह की वैक्सीन्स है ना, तो फिर उनके कई तरह के प्रतिकूल प्रभाव भी हो सकते हैं, कई तरह के उनके दुर्लभ साइड इफेक्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं। This is where India's pharmacovigilance programme must step up. Step up का मतलब एक तरीके से आगे आना है ना, एक तरीके से बढ़ाना और ज़्यादा तेजी लाना। दिस इज वेयर, यही, यहीं, यहीं पे ज़रूरत है कि इंडिया, इंडिया को यहीं पे इस बात की ज़रूरत है कि इंडिया क्या करे, फार्माकोविजिलेंस को बढ़ाए। फार्माकोविजिलेंस का मतलब है कि किसी दवा का जो प्रभाव है उसकी निगरानी करे, है ना, इसको बढ़ाना चाहिए भारत को। स्टेप अप का मतलब है इस चीज़ को इंक्रीज करना चाहिए कि भाई ये बात ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन जो है धीरे-धीरे उपलब्ध होती जा रही हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन्स के उपलब्ध होने के साथ ही ये खतरा भी बढ़ता जा रहा है कि इन वैक्सीन्स के प्रतिकूल परिणाम हो सकते हैं, इन वैक्सीन्स के बहुत ही रेयर साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो यहीं पे ज़रूरत है कि फार्माकोविजिलेंस प्रोग्राम को बढ़ाया जाए। द ईजिंग अप, देखो ईज अप का मतलब होता है जैसे कि सख्त रूल्स बने हुए हैं उन्हें थोड़ा ढीला करना, थोड़ा नरमी से पेश आना। The easing up on conditions for, for facilitating, facilitate का मतलब होता है एक तरीके से सुगम बनाना, किसी प्रोसेस जो है उसे सुगम बनाना। More vaccines must be seen as a new beginning. तो एडिटोरियल कहता है कि भाई कोरोना वायरस वैक्सीन्स को लेकर जो कंडीशन हमने निर्धारित कर रखी है उनमें थोड़ा उन, उन कंडीशंस को थोड़ा हल्का करना चाहिए, थोड़ी सी नरमी बरतनी चाहिए ना। तो the easing up on conditions for facilitating more vaccines, कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन्स जो हैं उन्हें सुगम बनाने के लिए, उन्हें लोगों तक पहुंचाने के लिए जो कंडीशंस अभी हमने बना रखी हैं उन कंडीशंस में थोड़ा, थोड़ी नरमाई दिखाना चाहिए ना। तो in facilitating more must be seen, must be seen, तो ये जो ईजिंग अप है इसको देखा जाना चाहिए, must be seen as a new beginning, एक नई शुरुआत के रूप में कि भाई एक नई शुरुआत होनी चाहिए। इस नई शुरुआत में एडिटोरियल यह कहना चाहता है कि भाई नई शुरुआत का मतलब है कि हमें क्या करना चाहिए, कोरोना वायरस वैक्सीन से जुड़ी हुई जो भी कंडीशंस हैं इन कंडीशंस में थोड़ी सी राहत देनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन्स जो हैं वे लोगों को उपलब्ध हो सके।